सुनाती हो आपको मोहन काका की कहानी जो माधोपुर और आसपास के इलाके में कई सालों से चिठियां बाटा करते थे हर घर को लगभग जानते साथे एक दिन जब दाक मिली मोहन काका को तो उसमें एक चित्थी थी जो की थी तो माधोपुर के पास की ही लेकिन उस पते पर उन्होंने पहले कभी चित्थी नहीं दी थी जानते नहीं थे उस घर में किसी को दिन भर सारी डाक, सारी चिठियां बाटने के बाद, उस पते को ढूनते हुए पहुँचे, दर्वाजे की घंटी बजाई, तो अंदर से आवाज आई, कौन? इन्होंने आवाज दी, पोस्ट मैं, तो अंदर से एक लड़की की आवाज आई की, चिठि दर्वाजे की नीचे से डाल दीजी, मन ही मन इन्होंने सोचा की बताओ, मैं चिठि लेकर इतने दूर आ सकता हूँ और ये महरानी दर्वाजे तक नहीं आ सकती है, थोड़ा खीशते हुए इन्होंने कहा की, देखिए रेजिस्ट्री है, साइन करना पड़ेंगे, बाहर आईए, उसने का ठीक है आती हुँ अंदर से इसे अवाज आई, उसके काफी देर बाद भी कोई बाहर नहीं आया, तो ये मतलब काफी अधीर हो गए, काफी इरिटेट हो गए और जोर-जोर से दर्वाजा पीटते हुए का कि मैं पास एक ही काम नहीं है, और भी चिठियां डाक बाटनी है, जल्द काका को बहुत शर्मिंदिगी हुई अपने व्याभार की, और उन्होंने कहा कोई बात नहीं, रजिस्ट्री दी, साइन कराई और वहां से चले गए, आट-डस दिन बात फिर से उसी पते की जब चिठी आई, तो मोहन काका ने एड्रिस पर पहुँचकर, डोर-बेल बजात तो वह बाहर से यह आवाज दी, कि चिठी आई है, और आज साइन करने के भी जरूत नहीं है, दर्वाजे के नीचे से डाल दूँ, तो अंदर से लड़की की आवाज आई, कि नहीं, रुकिये मैं आ रही हूँ, दर्वाजा खुला, लड़की ने चिठी ले, और साथ में एक गिफ्ट दिया, एक तोफा, और बोली काका, यह आपके लिए चिठी के लिए शुक्रिया, काका ने शर्मिंदा होते हुए, वो ले तो लिया तोफा, लेकिन कहा कि इसकी क्या जरूरत थी, भूली नहीं नहीं, यह आपके लिए है, लेकिन इसको घर जाकर ही खोलिएग घर जाकर जब काका ने उस तोफे को खोला तो पता है उसमें क्या था, उसमें एक जोडी चप्पले थी, मोहन काका सालों से पूरे गाउ में बिना चप्पले पहने चिठीया बाटते थे, लेकिन किसी ने नोटिस नहीं किया था, किसी नो सरव ध्यान नहीं दिया था, और ये ननी सी बच्ची जिसके खुद के पैर नहीं है, उसने इनकी तकलीफ को समझ कर उन्हें चप्पले गिफ्ट की, कले जैसे चप्पलों को लगा कर बहुत रोए मोहन काका, अक्चली अगर हम इंसान है ना, तो हमारा समवेदन शील होना, सेंसिटिव होना जरूरी है, वर दुसरे के दर्द को समझने की कहानी में बहुत बड़ा संदेश शुपा हुआ है, आइस मेसेज को लेते हैं, किसी का दर्द समझने की कोशिश करते हैं, किसी के नंगे पैरों को चपल देते हैं, 94.3 मा आइफम से मैं हूँ वे नी, चलो आज कुछ अच्छा करते हैं